हेलो गाइस वाट्स आप इस वीडियो में हम लोग सीएफ और पी आई निकलना सेखेंगे इस प्रॉब्लम का ओके फोर्थ वाले प्रॉब्लम को सॉल्ड करेंगे और अगर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओगे तो वहाँ पर प्लेलिस्ट मिलेगा जहां पर मैंने पूरे प्रॉब्लम सॉल्ड को बताया हुआ है और अगर आप यह पूरे प्रॉब्लम सॉल्ड कर लेते हो तो मेरा यह दावा है कि आप सीफ और किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्ड कर सकते हूं और especially question 4 और question 5 जो है सबसे ज्यादा important question है तो बस आप इसको पूरे देखिए let us start ठीके शुरू करते है question 4 solve d square y upon dx square plus 3 times d y upon dx plus 2y equals to e की power e की power x आपको दिया हुआ है e till power e till power x दिया हुआ है तो हम पहले हम क्या करेंगे इस equation हम पहले symbolic form में लिखेंगे symbolic form of the above equation is given by d square plus 3d plus 2 into y equals to e की power e की power x basic हमको पता है d upon me d x अपने क्या होता है d operator operator d होता है वैसे हम लोग इसका square term लेंगे dx square this is going to be d square ok तो यहां पर इसकों क्या ले सकते हैं d square y ले सकते हैं कि नहीं d square y plus 3dy plus 2y equals to e की power e की power x तो basically हम लोगा common निकाल दिया है तो here it is d square plus 3d plus 2 into y equals to e की power e की power x तो अब हम वो करना क्या बता हूँ इसका auxiliary equation निकालना तो auxiliary equation क्या करते हैं जो y की coefficient होता है उसकों क्या करते हैं 0 से equate करते हैं by replacing m with sorry d with m d जागा हम क्या करेंगे m लिखेंगे और c for c इतने वाले part को आपन solve करेंगे तो this is m square plus 3m plus 2 equals to 0 तो इसकों क्या करते हैं तोड़ सकते हैं 2m और m से तो m square plus 2m plus m plus 2 equals to 0 यहाँ पर देखा अपन m common निकाले हैं तो मास क्या बचाएगा m plus 2 बचाएगा वैसे यहाँ पर आपन 1 निकालते हैं तो m plus 2 बचाएगा which is equals to 0 m plus 2 into m plus 1 equals to 0 here we will get m equals to minus 2 and minus 1 तो हमारे पास जो cf की value मिलेगी okay we are interested in this value that is cf that is equals to c1 into e की power minus 2x plus c2 into e की power minus x because the roots are क्या roots are real and distinct okay roots अपने क्या है real and distinct distinct का मतला क्या है different different roots मालूं पर आपको मालूं पर आपको minus to minus 1 क्या है different values होते है same value नहीं होती है now we will come to pi वाला पार्ट pi हमको निकालना है तो देखते हैं क्या होगा pi equals to one upon me इसको लिखते हैं पहले अपन ठीक है one upon me यह जो symbolic form में लिखा हुआ है okay इसको अपने यहां लिखते हैं into यहां पर जो dhvr function आपको x का e की power e की power x इसको हम कहां लिखते हैं यहां पर लिखते हैं and that is what makes this problem very important तो आगे बढ़ते हैं तो इसको मुझे कहले सकते हैं देखो तो यहां से यहां से मुझे क्या मुलता था m2 plus 3m plus 2 देखो तो अगर मैं d को हम से replace करता हूं तो मुझे यह वाला equation मिलता है कि नहीं अब यहां से मुझे क्या मुलता है m plus 2 into m plus 1 तो हम इसको वैसलिकेंगे that is 1 upon me d plus 2 into d plus 1 into e की पाव e की पाव x इसको ऐसे मा क्यों क्यों हूं भी को आपको थोड़े देना मालूम पड़ी आएगा ठीक है अब यहां पर हम क्या करेंगे एक formula यूज करने वाले है ठीक है formula जो है use formula क्या बता हूं यहां पर रहाएगा आपका 1 upon me d minus a 1 upon me d minus a into q q कोई भी function हो सकता है that equals to e की पावर a x integration of q into e की पावर minus a x dx इस वाले formula क्या करेंगे यहां पर use करने वाले है very important formula कैसे उसको यूज करना सब आपको बताऊंगा में ओकी अब यहां पर देखो क्या है d minus a दिया है तो यहां क्या लिखाए d plus 2 लिखाए d plus 1 लिखाए तो पहले क्या करेंगे हम किसी e को solve करेंगे let's up पहले में इसको solve करता हूं तो इसको मैं ashts रखूंगा तो देखो यहां पर क्या होगा पी आई पी आई एक्वल्स टू वन अपॉन में d plus 2 ashts रहा गई है ओके हम क्या कर रहेंगे इस वले पार्ट को solve करेंगे ठीक है तो यहां पर बड़ा अलब रैकेट open करता हूं में इसको मैं पहले लिख लेता हूं मैं d plus 1 यह हो गया into e की पार e की पार x अब इसको अगर मैं इस फॉर्म में लिखना चाहता हूं तो क्या हो देखा हूं पर 1 upon me d plus 2 1 upon me d plus 2 बड़ा रैकेट open कर लिया 1 upon me d minus of minus 1 इसको मैं से लिख सकता हूं में ठीक है बिकाज यहां पर e की वाली क्या हो जाएगा यहां पर minus 1 हो जाएगी तो यह रिट इस e की पार e की पार x ठीक है यह अपना हो गया अब अपन जब फॉर्म देको अब यहां पूट अप करेंगे तो देखो अपना क्या बन जाएगा यहां पर one upon me d plus 2 as it is जबाएगा ओके यहां पर आजाओ देखो एक वाली हाँ पर क्या माइनस हो ने तो यहां पर क्या हो जाएगा यह एक की पार minus x हो जाएगा integration of q क्या है बता क्यों क्या है यह है that is e की पार e की पार x into यह है e की पार minus ax एक यह लिके है minus one है तो minus minus क्या अपना है positive हो जाएगा तो यह x होगे यहां पर क्या लिके अपर यहां पर dx लिकेंगे ठीक है ओके अब यहां पर कुछ अपन consider करेंगे that is put यहां पर यह वाला part that is e की पार x equals to t तो यहां पर differential के आपना जी क्या हम लेगा e की पार x into dx equals to dt मिल जाएगा ठीक है तो यहां पर जो लिखा वजलों को अपन कैसे लिखेंगे pi equals to pi equals to yes it is रहाएगा ठीक है one upon me d plus 2 अभी इसके अपन कुछ निकाते हैं यह अपना separate है ठीक है अपन से फसिल इस पर operate करते हैं integration of देखो यह वाला पार्ट के अपना यह डिटी है कि नहीं और क्या लिखाना देखो e की पार एक्स तो यह वाला पार्ट अपने क्या अपने क्या हो जाएगा यह हो गया अब यहाँ पर t की वालु क्या है e की पार x है तो इसको पर यहाँ से replace करेंगे तो one upon me d plus 2 यह अपना यहाँ पर हो गया यहां पर क्या हो e की पावर minus x यहां पर क्या है e की पावर e की पावर x हो जाएगा ओके यह पना पहला पार्ट साल रोग गया now we'll come to second वाला पार्ट ठीक है तो देखो second वाले पार्ट में अपन कैसे करेंगे exactly वही वही चीज़को अपन यहां पर repeat करेंगे that is d minus of minus 2 ठीक है तो यहां पर जब formula रहे तो क्या होगा e की वाले क्या हो जाएगे यहां पर minus 2 जाएगे और बाकी चीज़ों को अपन lgts रखेंगे ठीक है that is e की power minus x into e की power e की power x याज़ीटी से रहा है क्या ठीक है अब क्या करेंगे formula को apply करेंगे तो formula क्या होता है e की power ax integration of q into e की power minus ax dx ओके तो यहां पर देखो क्या हो जाएगा यह पना क्या पूरा q है ओके ठीक तो यहां पर क्या हो अब देखो देखो यहां पर e की में डिक्या है minus 2 है और यहां देखो क्या लिखा एक पर एक लिखातो यहां पर क्या हो जाएगा यह पहले e की power minus 2 x हो जाएगा ठीक है फिर integration देखो हाँ क्यों लिखा है q क्या बिखा होगा this whole term लिखा है Kollege क्या लिखा हुआ है कि के पार माइनस x लिखा हुआ है okay मतलक мसलिभा इसका चस्ट उल्टा तो आगे यह फे पॉजिट् augment een उपधि तो यहां पर नेगेटीव हो जाएका तो यहां पर क्या लिखार करते हैं तो यहां पर सूल पर क्या लिखाव और है यहां पर निख्वार कहाओ यहां फूट बिते हैं RS में अब क्या करेंगे e की पावर x हुम क्या मानेंगे t मानेंगे तो put e की पावर x equals to t which implies e की पावर x into dx equals to dt तो यह अपना equation जो क्या बन जागा यह हम क्या निकाल रहे हैं तो यह as it is रहाएगा हम क्या करें से विस में changes कर रहे हैं तो e की पावर minus 2x integration of यह और पाट अपने क्या dt हो जाएगा ठीक है और e की पावर x क्या मानों t माना तो this is going to be t तो यह अपने क्या पावर e की पावर t हो जाएगा तो यहां पर लिखेंगे e की पावर minus 2x into e की पावर t अब e की पावर क्या हो जाएगा तो यहां पर क्या हो जाएगा तो हमें क्या चाहिए कंप्लीट सोलेशन चीए किसका चीए इस equation का हमें क्या चीए इस equation का पावर ने सोलेशन चीए कंपूर सोलेशन चीए तो यहां पर क्या बादेखर यहां लिखेंगे अदा किक्षों लिखेंगे निकाल चुके हैं ठीके क्या देखर आप एक शेक वर्दी यह इसको लिख लेते हैं पहले तो सिएफ इक वेडिवा की पावर मैनस 2X plus C2 into e की पावर minus X, okay, फिर plus PI की वैल्यू, PI की वैल्यू अपन ज़स्ट यहां निकाल ले थे, that is, क्या बता हूं, e की पावर minus 2X into e की पावर e की पावर X, तो यहां पे लिए close को भी, क्या हो दिखा आप है, yes, e की पावर minus 2X into e की पावर e की पावर X, and this is my final answer, okay, thank you.